बच्चों welcome back to Samjho Smartly. So first of all thank you जिन बच्चों ने सब्सक्राइब किया। बेटा ये ज़ीरो से स्टार्ट कर रहा है, अभी बस केवल फिफ्टीन सब्सक्राइबर हुए हैं। बट इस चैनल में आप इतना समझ लो कि आपको सबसे आसान तरीके से समझाऊंगी हर चीज़ को मैं, ठीक है। आपकी जो घंटों की वीडियोस होती हैं ना, जो आपके कंसेप्ट होते हैं, वो सारे आप पाँच दस मिनट में ही समझ लोगे अच्छे से। बस प्लीज़ अब ध्यान से समझना जो आगे मैं अब समझाने वाली हूँ, ठीक है। ओके, तो आज स्टार्ट करना है हमने kingdom fungi, ठीक है। जो kingdom fungi है, फर्स्ट ऑफ ऑल आपने याद रखना है कि वो हेटेरोट्रॉपिक ऑर्गेनिजम्स होते हैं, ठीक है, हेटेरोट्रॉपिक ऑर्गेनिजम्स। नेक्स्ट इसकी जो फीचर्स हैं जो आप सबको पता होनी चाहिए कि जो इसके सेल वॉल होगी वो किससे बनी होगी, वो बनी होगी चिटिन से, ठीक है। Thread like mycelium, cell wall जो है चिटिन से बनी है। सेकंड चीज इसमें क्या होगी, जो फंगल सेलुलोज है वो है एसिटाइल ग्लूकोजामाइन, ठीक है, ये नाम ये याद कर लेना, एसिटाइल ग्लूकोजामाइन। Kingdom fungi का जो फूड रिजर्व है that is oil and glycogen, oil and glycogen. और जो कंप्लीट वेजिटेशन होगी इसकी होलोकार्पिक। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में एस्कोकार्प और बेसिडियोकार्प मेनली इसके अंदर होते हैं। तो ये जो थी, ये तो इसकी फीचर्स है, जो मेन फीचर्स है जो आपको इसमें कॉमनली पता होनी चाहिए। अब क्लासेस की बात करते हैं तो फर्स्ट क्लास जो इसके सबसे पहले आपने पढ़नी है that is phycomycetes. Phycomycetes क्या होंगे, ये fungi के वो मेंबर्स होंगे जो कि एक्वेटिक है और कुछ इसमें से डेड और डिकेइंग, जो डिकेइंग वुड्स होते हैं उसके अंदर भी प्रेजेंट होते हैं। ओमाइसिटीज भी होता है इसमें, इसको बोला जाता है। नेक्स्ट इसके अंदर माइसीलियम है वो कैसा होगा, एसेप्टेट होगा और सिनोसिटिक होगा, ठीक है। जो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन है, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो होगी वो होगी जूस्पोर से, और अगर जूस्पोर से हो रही है मीन्स कि वो कैसे होंगे, जो जूस्पोर से होगी तो वो होगी मोटाइल जूस्पोर वाली, और जो नॉन मोटाइल है वो होगी अप्लानोस्पोर्स पे, ठीक है। जूस्पोर से मोटाइल हो गई और बाकी जो थी वो उससे होगी अप्लानोस्पोर से। तो अप्लानोस्पोर हो गए नॉन मोटाइल और जूस्पोर हो गए मोटाइल। अब फाइकोमाइसिटीज का देखो याद करना होता है एग्जाम्पल, तो एग्जाम्पल याद करने में बहुत कंफ्यूजन होती है, आप ऐसे याद करो, फाइकोमाइसिटीज मर, M A R mar, mar means Mucus, Albugo और राइजोपस। तो अपने fungi का क्या याद किया अभी? फाइकोमाइसिटीज क्या होते हैं इसके अंदर? Aquatic members. Mycelium कैसा है? एसेप्टेट और सिनोसिटिक। यही पूछा जाता है, इससे बाहर बहुत कम चांसेस होते हैं जो कि पूछ लिया जाए कुछ। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जूस्पोर्स से होगी, मोटाइल होंगे वो, एप्लानोस्पोर्स नॉन मोटाइल होंगे। फ्रूटिंग बॉडी इसके अंदर एब्सेंट होती है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, फ्रूटिंग बॉडी जो होगी वो एब्सेंट होगी, ठीक है। तो एग्जाम्पल आपके हो गए M A R that is Mucus, Albugo और राइजोपस, ठीक है। ओके, जो नेक्स्ट है that is ascomycetes, ठीक है। एस्कोमाइसिटीज आपकी नेक्स्ट है। सो नेक्स्ट में हम ये देखते हैं कि सबसे पहले इसको बोला क्या क्या जाता है। एस्कोमाइसिटीज को एक तो याद कर लो कि इसको कप fungi बोलते हैं, ठीक है, और सैक fungi बोलते हैं। सैक ऐसे याद कर सकते हो, एस जैसे एस्को है तो ए एस सी है तो उसको थोड़ा उल्टा कर लो तो सैक हो गया। Means sac fungi, cup fungi ascomycetes को ही बोला जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट जो पूछने वाली चीज़ है वो ये है कि इसके अंदर यूनिसेलुलर, ये तो दिमाग में घुसा लो कि जो यूनिसेलुलर है वो इसमें ईस्ट है, ये आपने याद रखना और याद करना पड़ेगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है पेनिसिलियम। पेनिसिलियम मल्टी सेलुलर होता है, ठीक है। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगी तो कोनिडिया बनेंगे और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगी तो एस्कोस्पोर्स बनेंगे, ठीक है। एस्कोस्पोर्स नाम से याद कर लो, एस्कोमाइसिटीज में एस्कोस्पोर्स होते हैं, सेक्सुअल जब स्पोर्स बनते हैं तो। हाँ, एक और चीज़ कॉप्रोफिलस। कॉप्रोफिलस क्या होता है? जैसे वो गोबर होता है ना, गोबर में फंगस उग जाती है, तो उस वो वाली जो फंगस जो होती है उसको क्या कहते हैं? एस्कोमाइसिटीज बोलते हैं, ठीक है बेटा। पहले तो फाइकोमाइसिटीज कर लिया, उसका एग्जाम्पल मर था। एस्कोमाइसिटीज का एग्जाम्पल जो मैंने शॉर्ट करके किया वो मुझे ऐसे लगा कि थोड़ा इजी रहेगा आप लोग को याद करने को, that is can, ठीक है। कैन में कैल्विसेप, कैल्विसेप आपके पहले आए, then next ए से आ गया एस्परगिलस और एन से हो गया न्यूरोस्पोरा। तो ऐसे थोड़ा सा इसको याद कर लो कैन करके कि भाई कैन है तो इसका याद हो जाएगा, थोड़ा सा याद कर लेना, इतना इससे ज़्यादा शॉर्ट नहीं हो सकता। तो फाइकोमाइसिटीज का मर हो गया, M A R, so Mucus, Albugo, Rhizopus, can हो गया किसका? एस्कोमाइसिटीज का, ठीक है। एक चीज इसमें और याद कर लो बच्चों के, जो कैल्विसेप्स होते हैं ना बेटा, कैल्विसेप्स और न्यूरोस्पोरा जो है इनका जेनेटिक यूज में काम होता है, ये इंपॉर्टेंट है। जो मैं स्टार लगा के लिखा है ना, ये निहायत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं, इसको याद कर लेना, दिमाग पढ़ लेना इसको। और जो मोरल और बफल्स होते हैं ये एडिबल होती है, मतलब ये ऐसी फंगस होती है जिसको खा भी सकते हैं, ठीक है ना। तो ये एडिबल होती है, एडिबल मीन्स होती है खाने वाली।
ठीक है बच्चों, तो अब देखो मैंने आपको दो चीज़ें समझा दी, इसमें फाइकोमाइसिटीज समझा दी, एस्कोमाइसिटीज समझा दी, ठीक है।